नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द Indian Economist में। तो आज हम चर्चा करने जा रहे हैं 850 megawatt Ratle hydro power project के बारे में। तो इंपॉर्टेंट है, जानेंगे इसकी लोकेशन के बारे में, क्या इंपॉर्टेंट है कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन मिलकर जो है इस प्रोजेक्ट को जो है कंप्लीट करेंगी, बनाएँगी, तो इसके बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। तो स्टार्टिंग में न्यूज़ में क्यों है? तो हाल ही में जो हमारी यूनियन कैबिनेट है, जिसको कि चेयर करते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी, तो उन्होंने अपनी अप्रूवल दे दी है कि अभी के लिए वो पाँच हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ जो है इसकी इन्वेस्टमेंट करेंगे for 850 megawatt Ratle hydro electric power project on river Chenab in Kishtwar district of UT of Jammu Kashmir. तो ये जम्मू कश्मीर में बनेगा, तो इसमें कंफ्यूजन मत रखिएगा कि रातले नाम है तो इसका अगर आप ये लोकेशन अगर खुद से फाइंड आउट करनी शुरू करें तो ये मत समझिएगा कि महाराष्ट्र वाली साइड होगा या फिर तेलंगाना वाली साइड होगा। तो ये जम्मू और कश्मीर की यूटी में बनेगा, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर चेनाब रिवर के ऊपर। तो इसको जो बनाएँगे उसके लिए एक नई जॉइंट वेंचर कंपनी बनाई जाएगी, जिसमें कि national hydro electric power corporation और जम्मू कश्मीर की जो state power development corporation limited है, ये दोनों मिलकर काम करेंगी और अपना इक्विटी जो कंट्रीब्यूशन होगा 51 परसेंट करेगा एनएचपीसी और 49 परसेंट करेगा जो Jammu Kashmir state power development corporation limited है ये। तो ये दोनों मिलकर जो है पैसा लगाएँगे और जो है इसका प्रोजेक्ट का काम जो है उसको शुरू करेंगे। और अभी बात करते हैं इस प्रोजेक्ट के जो सेलेंट फीचर्स हैं उसके बारे में। तो सबसे पहली बात है कि जो भारत सरकार है ये सपोर्ट प्रोवाइड करेगी यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू और कश्मीर और ग्रांट जारी करेगी सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की for equity contribution of J K S P D C. Okay, तो देखिए अभी यूटी जम्मू और कश्मीर की जो सरकार है एक तरह की वो यूटी बन चुकी है। तो यूनियन टेरिटरी सीधे के सीधे जो सेंट्रल गवर्नमेंट उसके कंट्रोल के तहत काम करती है। तो यहाँ पर जो जिम्मेदारी बनती है तो स्टेट गवर्नमेंट तो यहाँ पर अभी चल नहीं रही, यूनियन टेरिटरी है और सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर काम करेगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर जो है सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की इक्विटी राशि जो है जारी करेगी इस प्रोजेक्ट के लिए। ओके, तो यहाँ पर जो जम्मू कश्मीर सरकार की जहाँ पर जो पावर सेक्टर की कंपनी है वो यहाँ पर काम करेगी और जो यहाँ पर जॉइंट वेंचर कंपनी बनाई गई है दोनों को मिलाकर साथ में जो एनएचपीसी भी आएगी, तो यहाँ पर काम शुरू होगा Ratle hydro electric power project का। तो इसकी जो यहाँ पर पावर कैपेसिटी होगी वो 850 मेगावाट होगी। इसके अलावा बात करें एनएचपीसी की, तो ये अपनी ओर से जो इन्वेस्टमेंट करेगी वो होगी 808 करोड़ रुपए। ओके, तो ये अपने इंटरनल रिसोर्सेज से ही ये पैसा जुटाएगी, बाहर की जो मार्केट है वहाँ से उधार नहीं लेगी। ओके, जो यहाँ पर इसकी खुद का जो रेवेन्यू होता है उसी से पैसा जुटाकर यहाँ पर इन्वेस्ट करेगी।
और आगे बात करें तो यहाँ पर टारगेट रखा हुआ है कि 60 मंथ्स 60 महीने के अंतर्गत जो है यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को कमीशन कर दिया जाएगा, शुरू कर दिया जाएगा। तो इस पावर प्रोजेक्ट से क्या फ़ायदा होने वाला है कि जो भी पावर यहाँ से जनरेट होगी, ये हेल्प करेगी जो ग्रिड है, ओके, जो यहाँ पर चाहे नॉर्दर्न ग्रिड है, चाहे किसी स्टेट का कोई ग्रिड है, तो वहाँ पर उसको बैलेंस करने के लिए अगर वहाँ कमी हो जाती है इलेक्ट्रिसिटी की तो वहाँ पर एक तरह की जो है बैलेंस मिलेगा, एक बैकअप सपोर्ट मिलेगी और जो पावर सप्लाई पोजीशन है जम्मू कश्मीर की वो सही हो पाएगी आने वाले समय में। जो बिजली के कट वगैरह लगते हैं तो उससे निजात जो है पाया जा सकता है आने वाले समय में, अगर ऐसे प्रोजेक्ट्स जो है लगते रहेंगे तो यही एक फ़ायदा जो है हमें ये प्रोजेक्ट देने वाला है जम्मू कश्मीर में। तो आगे बात करें इसकी इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटेजी के बारे में, तो इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो जो जम्मू कश्मीर, यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर की जो सरकार है वो यहाँ पर चाहेगी कि जो प्रोजेक्ट है उसको वायबल बनाया जाए और जब ये प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट होगा, कमीशन होगा साठ महीने बाद, जब इसकी कंप्लीशन हो जाएगी और इसको कमीशन किया जाएगा, शुरुआत की जाएगी, उससे आगे आने वाले दस सालों के लिए जो भी वाटर यूसेज जो चार्जेस होंगे उसको जो है उसकी उग्राही जो है नहीं करेगी, इसको एक्सेप्ट कर देगी। ओके, तो इससे क्या होगा, अगर वाटर यूजर चार्जेस नहीं लेगी जम्मू कश्मीर की सरकार तो एक तरह से अदायगी करेगी अपना जो उसका स्टेट का जीएसटी होगा उसका। ओके, तो साथ ही साथ जो फ्री पावर जो है यहाँ पर यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर को मिलनी चाहिए तो उसके बारे में भी जो है अपना जो पलड़ा है उसको भारी रखने की कोशिश करेगी कि हमें जो है आने वाले 12 सालों तक जो है कम से कम फ्री पावर मिले। लेकिन यहाँ पर जो चार्जेस होंगे फ्री पावर के मायने में भी एक परसेंट जो है यहाँ पर स्टार्टिंग में जो कमीशन होगा जब प्रोजेक्ट उस हिसाब से चार्जेस लगाएँगे कि पहले साल में और बारहवें साल तक जाते जाते जो है बारह परसेंट हो जाएगा। कहने का मतलब कि हर साल एक परसेंट का जो है राइज जो है देखने को मिलेगा जो इनके चार्जेस होंगे पावर के रिगार्डिंग में उसके बारे में। तो ओवरऑल अगर बात करें तो यहाँ पर एक तरह से प्रोजेक्ट को वायबल बनाने की कोशिश की जाएगी यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर के द्वारा। एक और जो है दस सालों के लिए जो वाटर यूजर चार्जेस हैं उसको एग्जाम्प्ट करेगी यूटी ऑफ जम्मू और कश्मीर, और साथ ही साथ जो फ्री पावर है जो कि यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर को मिलनी चाहिए वो भी धीरे धीरे जो है इसका राइज करेंगे वन परसेंट से ट्वेल्व परसेंट आगे आने वाले बारह सालों में। तो काफ़ी फ़ायदा जो है इससे मिलेगा यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर को। और बात करें इसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में तो यहाँ पर अगर ये प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है तो जब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी शुरू होगी तो आने वाले समय में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली 4000 लोगों के आसपास को जो है जॉब मिल सकती है और जो है यहाँ पर कंट्रीब्यूट करेगा ओवरऑल सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए for union territory of Jammu and Kashmir. Okay, और दूसरा अगर ऑब्जेक्टिव बात करें तो जम्मू और कश्मीर की जो सरकार है, जम्मू कश्मीर के जो बशिंदे होंगे वहाँ पर बेनिफिट मिलेगा उनको जो फ्री पावर है उसका। सो फ्री पावर कितने करोड़ की, पाँच हज़ार दो सौ उनानवे करोड़ की जो है पावर वो लेंगे आने वाले दस बारह सालों के अंदर अंदर। और जो इन्होंने वाटर यूजर चार्जेस जो छोड़े हैं वो कितने करोड़ के बनते हैं, वो nine nine thousand five hundred eighty one crore के वो चार्जेस बनते हैं जो एग्जाम्प्ट किए हैं। ठीक है, तो एक तरह से बात करें तो ओवरऑल डेवलपमेंट होगी यहाँ पर आने वाले जो समय में जो Ratle hydro electric power project, इसका जो प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल जो माना जा रहा है वो भी 40 साल तक माना जा रहा है कि इतना ये प्रोजेक्ट जो है काम करेगा इतनी देर तक। तो जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं उनको फ़ायदा मिलेगा, चेनाब रिवर के ऊपर ये प्रोजेक्ट बनेगा और जो चेनाब रिवर के ऊपर जो पानी है उसका सही यूटिलाइज हम कर करेंगे आने वाले समय में। तो आगे अगर चेनाब रिवर की बात करें तो इसकी लोकेशन देखते हैं कि ये कहाँ पर है। तो एक्चुअल में ये डैम की लोकेशन कहाँ होगी, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर पड़ता है, तो इसके बारे में अभी मैप में देखते हैं। तो ये है जम्मू कश्मीर यूटी का मैप। अभी कंफ्यूजन मत रखिएगा, अभी मैप अलग हो चुका है, पूरा का पूरा जम्मू कश्मीर अब दो हिस्सों में बन चुका है। एक जो है लद्दाख यूनियन यूनियन टेरिटरी है, दूसरा जो है जम्मू कश्मीर की यूटी है। तो ये जो पूरा आप देख रहे हो ये एरिया, ये सारा का सारा जो है, ये डॉटेड लाइन आप यहाँ से देखोगे तो यहाँ से डिवीज़न हो चुकी है। तो ये सारा का सारा एरिया जो है अभी जम्मू कश्मीर यूटी का हो चुका है। और ये श्रीनगर है इसकी कैपिटल, ये गुलमर्ग का एरिया है और इधर वाली साइड ये लद्दाख की यूटी आ चुकी है। तो हेमिस नेशनल पार्क भी पड़ती है लद्दाख यूटी में और यहाँ पर ये श्रीनगर है और ये है जो जिस डैम की हम अभी बात कर रहे हैं, तो इससे ये जम्मू की लोकेशन है इधर वाली। तो ये अब थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे इसको। तो यहाँ पर आपको किश्तवाड़ नेशनल पार्क आपको दिखेगी, साइड में है आपको बनीहाल, अनंतनाग, ये सारे एरियाज हैं। तो किश्तवाड़ को एक्सप्लोर करते हैं। तो यहाँ पर चेनाब रिवर आपको दिखेगी, ये देखिए चेनाब रिवर आ चुकी है। तो इसी चेनाब रिवर के ऊपर इस जगह पर जो है डैम जो है लोकेटेड है। ओके, तो ये है प्रॉपर एरिया जहाँ पर ये डैम लोकेटेड है चेनाब रिवर के ऊपर। तो चेनाब रिवर यहीं से आगे जाके जो है पाकिस्तान की ओर जाती है और पाकिस्तान में जो इंडस नदी है उसके साथ जो है उसका विलय हो जाता है, फिर वो जो है अरब सागर में जाकर गिरती है। और अभी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि चेनाब रिवर इसका, इसकी शुरुआत कहाँ से होती है, शुरुआत वाला स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ पर है, कौन सी लोकेशन है, उसके बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। सो बहुत बहुत शुक्रिया लेक्चर सुनने के लिए। I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है, तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। बहुत बहुत धन्यवाद।